Jammu kashmir से artical 370 व 35A हुआ खत्म। 12 बिंदुओं में समझेंगे इससे क्या होगा बदलाव।
अनुच्छेद 370 व 35A खत्म होने से होंगे 12 परिवर्तन। आपको हम सारे डिटेल्स इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। चलिए तो हम 12 पॉइंट के बारे में बात करते हैं और सारे बारीकी से जानते हैं कि क्या क्या परिवर्तन हुआ है।
पहला पॉइंट की बात करें तो अब jammu kashmir में देश के अन्य राज्यों के लोग भी जमीन लेकर बस सकेंगे। इसका मतलब ये है कि पहले भारत के लोग, मतलब कोई भी राज्य के लोग वहाँ पे jammu kashmir में ज़मीन को खरीद करके वहाँ पे नहीं रह सकते थे। अब वह आसानी से ज़मीन को खरीद करके वहाँ पे अपना घर बना के वहाँ पे वो बस सकते हैं। चलिए अब दूसरा पॉइंट की ओर रुख करते हैं। कश्मीर का अब अलग झंडा नहीं होगा, मतलब यहाँ भी अब तिरंगा शान से लहराएगा। jammu kashmir में अब तिरंगे का अपमान या उसे जलाना या नुकसान पहुंचाना संगीन अपराध की श्रेणी में आएगा। यहाँ बात करें तीसरे पॉइंट की, तो यहाँ पे अनुच्छेद 370 के साथ ही jammu kashmir अलग संविधान भी इतिहास बन के रह गया है। अब यहाँ भी भारत का संविधान लागू होगा। इसका मतलब यह है कि jammu kashmir में पहले jammu kashmir का एक अपना ही संविधान था, वह अब इतिहास बन के रह जाएगा और जो भारत का संविधान था वह संविधान अब jammu kashmir में भी लागू होगा। अब यहाँ अगले पॉइंट की बात करें तो jammu kashmir में स्थानीय लोगों की दोहरी नागरिकता समाप्त हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि jammu kashmir में धारा 370 हटने के बाद जो jammu kashmir के लोगों की दोहरी नागरिकता जो मिला था वह समाप्त हो जाएगा और यहाँ पे अब उन लोगों को दोहरी नागरिकता अब नहीं मिलने वाली है। अब यहाँ पे पांचवें पॉइंट की बात करें तो jammu kashmir के दो टुकड़े कर दिए गए हैं। jammu kashmir और लद्दाख अब अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश होंगे। अब यहाँ पे jammu kashmir एक पूर्ण राज्य था, यहाँ पे उन jammu kashmir को दो भाग में बांट दिया गया है, दोनों को एक केंद्र शासित प्रदेश के रूप में दर्जा दे दिया गया है। वहाँ पे अब केंद्र का शासन होगा। अगले पॉइंट 6 की बात करें तो अब अनुच्छेद 370 का खंड 1 केवल लागू रहेगा, शेष खंड समाप्त कर दिए गए हैं। खंड 1 भी राष्ट्रपति द्वारा लागू किया गया था, राष्ट्रपति द्वारा इसे भी हटाया जा सकता है। अनुच्छेद 370 के खंड 1 के मुताबिक जम्मू और कश्मीर की सरकार से सलाह कर राष्ट्रपति संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों को जम्मू और कश्मीर पर लागू कर सकते हैं। तो ये था हमारा 6 पॉइंट। अगला पॉइंट की बात करें तो अगला पॉइंट हम देखते हैं कि क्या है अगला पॉइंट में।
अब चलिए यहाँ पॉइंट नंबर 7 की ओर रुख करते हैं। 7 में हम देखते हैं यहाँ पे jammu kashmir में विधानसभा होगी लेकिन लद्दाख में विधानसभा नहीं होगी। मतलब jammu kashmir में राज्य सरकार बनेगी लेकिन लद्दाख की कोई स्थानीय सरकार नहीं होगी। दोस्तों यहाँ पे बात करें jammu kashmir में चुनाव होगा, वहाँ पे मुख्यमंत्री होंगे, जिस तरह से दिल्ली में होते हैं उसी तरह से चुनाव jammu kashmir में होंगे। लेकिन यहाँ पे लद्दाख की बात करें तो लद्दाख में यहाँ किसी तरह का चुनाव नहीं होगा, यहाँ पे केवल केंद्र का शासन होगा, यहाँ पे केंद्र सरकार के द्वारा ही शासन किया जाएगा। और jammu kashmir की बात करें तो वहाँ पे चुनाव होगा, चुनाव होने के बाद वहाँ पे मुख्यमंत्री का भी चुनाव होगा। नंबर 8वें पॉइंट की बात करें तो यहाँ भारत का कोई भी नागरिक अब jammu kashmir में नौकरी भी कर सकेगा। अब jammu kashmir में केवल स्थानीय लोगों को ही नौकरी का अधिकार था, अब यहाँ पे पूरे भारत के लोग जाकर के वहाँ पे नौकरियाँ कर पाएंगे, वहाँ पे काम कर पाएंगे, वहाँ पे बिजनेस कर पाएंगे, वहाँ पे जो भी काम करना चाहे आप वहाँ पे कर सकते हैं। क्योंकि वहाँ पे jammu kashmir में वहाँ पे पहले केवल jammu kashmir का ही अधिकार था, अब वहाँ पे वो अधिकार को हटा दिया गया, मतलब Dhara 370 ख़त्म कर दिया गया है, जिसके कारण अब वहाँ के भारत के लोग वहाँ पे जा कर के आप वहाँ पे नौकरियाँ ले सकते हैं और वहाँ पे काम करके वहाँ पे बिजनेस आप फैला सकते हैं। पॉइंट नंबर 9 से बात करने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक तो बनता है यार। तो चलिए हम पॉइंट नंबर 9 की ओर रुख करते हैं। अनुच्छेद 370 में पहले भी कई बदलाव हुए हैं। 1965 तक जम्मू और कश्मीर में राज्यपाल की जगह सदन ये रियासत और मुख्यमंत्री की जगह पर प्रधानमंत्री हुआ करते थे। अब यह Dhara 370 हटा लिया गया है, तो जिसके कारण अब वहाँ पे फिर से वहाँ पे चुनाव होगा, वहाँ पे केंद्र का शासन होगा, मतलब केंद्र शासित प्रदेश के रूप में वहाँ पे चुनाव होंगे jammu kashmir में। चलिए अब पॉइंट नंबर 10 की बात करते हैं। jammu kashmir के लड़कियों को अब दूसरे राज्य के लोगों से भी शादी करने की स्वतंत्रता होगी। दूसरे राज्य के पुरुष से शादी करने पर उसकी नागरिकता खत्म नहीं होगी। अगर बात करें यहाँ पे, अगर लड़कियाँ कहीं दूसरे राज्य के लड़कों से शादी करते थे तो उसकी नागरिकता समाप्त हो जाती थी, अब यहाँ पे ये नहीं होने वाला है। और अगर भारत के कोई भी लोग चाहें तो आप वहाँ पे jammu kashmir में जाकर के शादी कर सकते हैं, तो आपकी भी नागरिकता उसकी भी नागरिकता समाप्त नहीं होगी। अब अगले 2 पॉइंट की बात करें, यहाँ पे 11 और 12 2 पॉइंट बचे हैं, तो हम 11 पॉइंट नंबर 11 की ओर रुख करते हैं और 11 पॉइंट की बात करते हैं तो यहाँ पे अनुच्छेद 370 को खत्म करने की मंजूरी राष्ट्रपति ने पहले ही दे दी थी।
दरअसल ये अनुच्छेद पूर्व राष्ट्रपति द्वारा ही लागू किया गया था, इसलिए इसे खत्म करने के लिए संसद से पारित करने की आवश्यकता नहीं थी। तो चलिए अब हम लास्ट पॉइंट की ओर रुख करते हैं। मतलब जो आखिरी पॉइंट हमारा है वह 12 है और 12 पॉइंट को सुनने से पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे आखिरी पॉइंट यानी 12 पॉइंट के बारे में। चलिए यहाँ पे देखते हैं 12 पॉइंट में क्या है। तो यहाँ पे jammu kashmir सरकार का कार्यकाल अब 6 साल का नहीं बल्कि 5 वर्षों का ही होगा। दोस्तों यहाँ पे बात करें तो jammu kashmir का जब अलग संविधान था तो यहाँ पे जो यहाँ के कार्यकाल जो होता था यहाँ पे 6 वर्षों का होता था, अब यहाँ पे केवल 5 वर्षों का ही कार्यकाल होगा। मतलब जिस तरह से भारत के सभी राज्य का कार्यकाल 5 वर्षों का होता है, 5 वर्षों के चुनाव के बाद वहाँ पे फिर से चुनाव किया जाता है, ठीक उसी तरह से अब jammu kashmir में भी किया जाएगा। तो दोस्तों ये सारा इन्फॉर्मेशन जो हमने पॉइंट के माध्यम से आपको दिए हैं ये आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो हमें एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा और हमें बताइए कि अगला जो हम लाएंगे अगला टॉपिक को हम किस टॉपिक पे बात करें। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।